जितने लोग SAMSUNG के फैन हो ना, एक बार यार हाथ ऊपर कर लो। आप भी फैन हो यार, मैं भी SAMSUNG का फैन हूं और कहीं ना कहीं मुझे अच्छा लगता है nokia। लेकिन यार जो 15 से लेकर 20 हजार वाला सेगमेंट है ना, वहां पर कहीं ना कहीं SAMSUNG खो सा गया है, क्योंकि यहां पर बहुत सारी कंपनियां खेल रही है, चाहे वो realme हो, चाहे nokia हो, चाहे asus हो, चाहे xiaomi हो, चाहे Honor हो, ये सारे फोन बहुत ही तगड़े चल रहे हैं। लेकिन भैया SAMSUNG तो यार पुराना खिलाड़ी है और इस बार जो पुराना खिलाड़ी है ना, वो एक जबरदस्त फोन ला रहा है और ये फोन में आपको सब कुछ मिल जाएगा, वो भी केवल 18,000 रुपए में। यदि आप जाते हैं 20 से लेकर 25,000 रुपए में, तब तो भैया SAMSUNG का जो A7 2018 आया है ना, ये बहुत ही गजब का है। लेकिन भैया जो फोन अब आने वाला है वो है SAMSUNG का a6s, और ये फोन भैया बहुत ही अच्छा है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि भैया इस फोन में आपको क्या कुछ मिलने वाला है। यहां पर आपको 6 इंच की फुल HD plus वाला डिस्प्ले मिलेगा और डिस्प्ले है इन्फिनिटी, मतलब ये डिस्प्ले बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले है। लेकिन यदि आपको नॉच से प्यार नहीं है ना, तो भैया यहां पर आपको नॉच नहीं मिलने वाली। और यदि आप चाहते हैं नॉच वाला फोन, तब तो भैया आपके लिए ये फोन बना ही नहीं है, क्योंकि ये फोन है SAMSUNG की फैक्ट्री की तरफ से। लेकिन ये फोन SAMSUNG ने नहीं बनाया, किसी और ने बनाया है। लेकिन यहां पर जो ब्रांडिंग है वो है SAMSUNG की। और इस फोन में जो सबसे तगड़ा है, जो अभी तक SAMSUNG नहीं कर रहा था, वो है प्रोसेसर। यहां पर आपको स्नैपड्रैगन का 660 ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलने वाला है, जो 14 नैनोमीटर पे बेस्ड है। भैया 18,000 रुपए के आसपास आपको 660 मिल रहा है, वो भी SAMSUNG की तरफ से। मतलब इस बार जो परफॉर्मेंस होगी ना, वो बहुत ही तगड़ी होगी, चाहे यहां से आप PUBG खेलें, चाहे मल्टीटास्किंग करें, चाहे तो कैमरा, क्योंकि यहां पर आपको बहुत ही तगड़ा कैमरा मिलने वाला है। और आजकल तो भैया ड्यूल कैमरे का ट्रेंड है, तो यहां पर आपको मिलने वाला है 12 + 5 मेगापिक्सल का रियर कैमरा, मतलब दो कैमरा है और जिसका अपर्चर है f1.8। और यहां पर बहुत ही अच्छा कैमरा है SAMSUNG ये कहता है, लेकिन जब कैमरा हाथ में आएगा तब पता चलेगा। और यदि आपको सेल्फी लेनी है तो यहां पर आपको 12 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा मिल जाएगा। मतलब SAMSUNG की तरफ से इस बार कैमरे में भी कटौती नहीं करी गई है। लेकिन बहुत सारे फोनों में भैया बैटरी में कटौती कर दी जाती है, लेकिन यहां पर आपको थोड़ी सी छोटी बैटरी मिलती है 3300 mAh की, लेकिन यहां पर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। इसके लिए तो यार SAMSUNG को थम्स अप करना पड़ेगा, क्योंकि आपको 3300 mAh की बैटरी मिल जाती है, फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, NFC भी मिल जाता है और साथ में टाइप सी पोर्ट भी मिलता है। और सिक्योरिटी के हिसाब से यहां पर आपको फेस अनलॉक भी मिलता है और साथ में फिंगरप्रिंट भी मिल जाता है। और यहां पर आप दो सिम कार्ड भी डाल सकते हैं और मेमोरी कार्ड का स्लॉट भी मिलता है। और साथ में सॉफ्टवेयर के मामले में यहां पर आपको ओरियो मिल जाता है और आगे आने वाले टाइम में क्या पता और भी अपडेट आ जाए। लेकिन यहां पर जो खास है ना, वो है इसकी रैम।
जी हाँ, यहाँ पर आपको 6 GB की रैम मिलती है और साथ में 64 GB की इंटरनल मेमोरी मिलती है। और जो फोन का प्राइस है ना वो है 18,000 रुपए के आसपास। यार आपको 18,000 रुपए में 6 GB की रैम मिल रही है और यदि आपके इंटरनल मेमोरी से पेट नहीं भरता तो आपके पास एक और वेरिएंट है जहां पर आपको 6 GB की रैम और 128 GB की इंटरनल मेमोरी मिल जाती है। लेकिन अब सबसे बड़ा मसला यह है कि भैया ये फोन इंडिया में कब आएगा। वैसे मैं आपको ये बता दूं, ये फोन अगले 1 से 2 महीने के अंदर इंडिया में आ सकता है और जब भी ये फोन आएगा ना, हर एक फोन को कड़ी टक्कर देगा, क्योंकि भैया Samsung पुराना खिलाड़ी है और अभी भी इसकी बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। और मैं ये कह सकता हूं, जिस दिन ये फोन आया अच्छे प्राइस सेगमेंट में और Samsung अच्छा खेल गया ना, तब तो हर एक ब्रांड को सोचना पड़ेगा। वैसे आप बताइए, आप Samsung के बारे में क्या सोचते हैं? और जो ये फोन आ रहा है ना Samsung का a6s, यहां पर यदि इन सारी चीजों के साथ ये फोन आता है ना जो मैंने अभी आपको बताई, इस फोन का प्राइस क्या होना चाहिए, जो भी आपके दिमाग में चल रहा हो ना वो नीचे आप बता दीजिएगा। और यदि इस वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगा हो जरा सा, तो भैया वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और यदि इस चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो भैया चैनल को सब्सक्राइब और जस्ट बगल में आपको एक बेल बटन मिलेगी, इसे प्रेस कर देंगे तो आपको हर एक वीडियो सबसे पहले मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।